मैं आपसे प्रार्थना करता हूँ, इस शुबह उसर पर आप आपके मन की बात कहें। लोगमान्य त्यरंकांजी, आज एक्षे तीनवी फून्यति दिया है। देशाला अनेक महानायक देनाचा महराष्टचा भूमिला मी कोटी-कोटी बंदन करते। इवाम उपस्तित, भाई और बेहनों, आज का ये दिन मेरे लिए बहुत एहम है। मैं यहाँ आकर जितना उत्साहित हूँ, उतना ही भावुग भी हूँ। आज हम सब के आदर्श और भारत के गवरों बाल गंगादर तिलक जी की पुन्यति थी है। साथ ही आज अन्ना भाव साथे जी की जन्मजेंति भी है। लोकमान्य तिलक जी तो हमारे स्वतंत्रता इतिहास के माथे के तिलक है। साथ ही अन्ना भाव ने भी समाज सुधार के लिए जो योगदान दिया वो अप्रतीम है और साधारण है। मैं इन दोनों ही मापुरुषों के चर्णों में स्रद्धा पुर्वक नमन करता हूँ। आज या महत्वचा दिवशी मला पुन्याचा या पावन भुमी वर माराश्टाचा धर्ती वर येना चीज संधी मिलाली हे माजे भाग्या है। ये पुन्य भुमी छत्रपती सिवाजी महराज की धर्ती है। ये चाफेकर मंधों की पवित्र धर्ती है। इस धर्ती से जोतिवा फुले सावित्रिवाई फुले की प्रेणाय और आदर्ष जोडे है। अभी कुछी देर पहले मैंने दगडु सेट मंदिर में गणपती जी का आशिरवाद भी लिया। ये भी पूने जिले के इतिहास का बड़ा दिल्चस्प पहलू है। दगडु सेट पहले व्यक्ति थे जो तिल्च जी के आहवान पर गणेश प्रतिमा की सारवजेनिक स्थापना में शामिल हुए थे। मैं इस धर्ती को प्रणाम करते हुए इन सभी महान विभूतियों को स्रद्धा पुर्वग नमन करता हूँ। साथियों आज पूरे में आप सब के बीच मुझे जो सन्मान मिला है। ये मेरे जीवन का एक अव विस्मर्निय अनुभव है। जो जगर जो संस्ता सीधे तिलक जी से जुड़ी रही हो। उसके द्वारा लोकमान्य तिलक नेशनल एवर्ड मिलना मेरे लिए सौभाग्य की बात है। मैं सम्मान के लिए हिंद स्वराज संग का और आप सभी का पूरी विनम्रता के साथ रदय से आभार व्यक्त करता हूँ। और मैं ये भी कहना चाहूँगा। अगर उपर उपर से थोड़ा नजर करें तो हमारे देश में काशी और पुने दोनों की विशेश पहचान है। विद्वत्ता यहां पर चिरंजीव है अमरत्व को प्राप्त हुई है। और जो पूने नगरी विद्वत्ता की दूसरी पहचान हो उस भूमी पे सम्मानित होना जीवन का इस से बड़ा कोई गर्व और शंतोस की अनुभूती देने वाली घटना नहीं हो सकती है। लेकिन साथियों जब कोई एवोर्ड मिलता है तो उसके साथ ही हमारी जिम्मेदारी भी बढ़ जाती है। आज जब उस एवोर्ड से तिलक जी का नाम जुड़ा हुआ हो तो दाई तो बहुत और भी कई गुना बढ़ जाता है। मैं लोकमान ये तिलक नेशनल एवोर्ड को एक सो चालीस करोड देश वाचियों के चरणों में समर्पित करता हूँ। मैं देश वाचियों कोई विश्वास भी लिजाता हूँ कि उनकी सेवा में, उनकी आशाओं, अपेक्षाओं की पूर्ती में कोई कोर कसर बाकी नहीं छोडूँगा। जिरी के नाम में गंगा धर हो, उनके नाम पर मिले इस एवोर्ड के साथ, जो दनरासी मुझे दी गई हैं, वो भी गंगा जी को समर्पित कर रहा हूँ। मैंने पुरसकार रासी नमामी गंगे परियोजना के लिए दान देने का निरना लिया है। साथियों, भारत की आजहादी में लोकमान्य तिलक की भूमिका को, उनके योगदान को, कुछ गटनाओं और शब्दों में नहीं समेटा जा सकता है। तिलक जी के समय और उनके बाद की सुतंत्रत संग्राम से जुड़ी, जो भी गटनाओं और अंदोलन हुए, उस दौर में जो भी करांतिकारी और नेता हुए, तिलक जी की छाप सब पर थी, हर जगय थी। इसलिए खूद अंग्रेजों को भी तिलक जी को, तिलक जी ने भारत के स्वतंत्रता अंदोलन की पूरी दिशा ही बदल दी थी। जब अंग्रेज कहते थे, कि भारत वासी देश चलाने के लायक नहीं है, तब लोकमान यतिलक ने कहा, कि स्वराज हमारा जन्मसिद्ध दिकार है। अंग्रेजों ने धारणा बनाई थी, कि भारत की आस्था, संस्कृति, मान्यताएं, ये सब पिछडेपन का प्रतीख है। लेकिन तिलक जी ने इसे भी गलत साबित किया, इसलिए भारत के जन्मानस ने न केवल खूद आगे आकर तिलक जी को लोकमान्यता दी, बलकि लोकमान्य का खिताब भी दिया। और जैसा अभी दीपक जी ने बताया, स्वयम माहतमा गांदी ने उन्हें आधुनिक भारत का निर्माता भी कहा। हम कलपणा कर सकते हैं कि तिलक जी का चिंतन कितना व्यापक रहा होगा, उनका वीजन कितना दुरदर्शी रहा होगा। साथियों, एक महान नेता वो होता है, जो एक बड़े लक्ष के लिए न केवल खुद को समर्पित करता है, बल्कि उस लक्ष की प्राप्ति के लिए संस्ताएं और व्यवस्ताएं भी तैयार करता है। इसके लिए हमें सब को साथ लेकर आगे बढ़ना होता है, सब के विश्वास को आगे बढ़ाना होता है। लोकमान्य तीलक के जीवन में हमें ये सारी खुबियां दिखती हैं। उन्होंने अंग्रेजों ने जब उन्हें जेल में डाला, उन पर अत्याचार की हुए। उन्होंने आजहादी के लिए त्याग और बलिदान की पराकाष्ठा की। लेकिन साथ ही उन्होंने टीम स्पिरिट के सहभाग और सयोग के अनुकर्णिय उदारण भी पेश किये। लाला लच्पत्राय और विपिंचंद्रपाल के साथ उनका विश्वास, उनकी आत्मत्या भारतिय स्वतंत्रता संगराम का स्वर्णि मध्याय है। आज भी जब बात होती है तो लाल, बाल, पाल के तीनों नाम एक त्री शक्ति के रुप में याद किये जाते हैं। तिलक जी ने उस समय आज़ादी की आवाज को बुलंद करने के लिए पत्रकारी था और अख़बार की अहम्यत को भी समझा। अंग्री जी में तिलक जी ने जैसा सरद्राव ने कहा दम्मराठा साप्ताइक शुरू किया। मराठी में गोपाल गनेश अगरकर और विष्णु सास्त्री चिपलूंकर जी के साथ मिलकर उन्होंने केश्री अख़बार शुरू किया। 140 से भी जादा समय से केश्री अनवरत आज भी मारस्ट में छपता हैं लोगों के बीच पढ़ा जाता है। यह इस बात का सबूत है कि तिलक जी ने कितनी मजबूत नीव पर संस्ताओं का निर्माण किया था। साथियों संस्ताओं की तरह लोकमान्य तिलक ने परंपराओं को भी पोशित किया। उन्होंने समाज को जोड़ने के लिए सारवजनि गणपती महोसव की नीव डाली। उन्होंने चत्रपती सिवाजी महाराज के साहस और आदर्सों की उर्जा से समाज को भरने के लिए शीव जैन्ती का आयोजन शुरू किया। ये आयोजन भारत को सांस्कृतिक सुत्र में पिरोणे के अभियान भी थे और इनमें पूर्ण स्वराज की संपूर्ण संकल्पना भी थी। यही भारत की समाज बवस्ता की खासियत रही है। भारत ने हमेशा ऐसे नेत्रुत्व को जन्म दिया है जिसने आजादी जैसे बड़े लक्षों के लिए भी संगर्स किया और सामाजिक बुराईयों की खिलाप नई दिशा भी दिखाई। आज की युवापीड़ी के लिए यह बहुत बड़ी सीथ है। भाई और बहनों लोकमान या तिलक इस बात को भी जानते थे कि आजादी का अंदोलन हो या राष्ट निर्मान का मिशन बविश्य की जिम्मेदारी हमेशा युवाओं के कंधों पर होती है। वो भारत के भविश्य के लिए सिक्षित और सक्षम युवाओं का निर्मान चाहते थे। लोकमान ये में युवाओं की प्रतिभाँ पहचानने की जो दिव्य त्रष्टी थी। इसका एक उधार्ण हमें वीर सावरकर से जुड़े घटनाकर में मिलता है। उस समय सावरकर जी युवा थे। तिलग जी ने उनकी ख्षमता को पहचाना। वो चाहते थे कि सावरकर बहार जाकर अच्छी पढ़ाई करें और वापस आकर आज़ादी के लिए काम करें। ब्रिटेन में शाम जी कृष्ण वर्मा ऐसे ही युवाओं का अफसर देने के लिए दो स्कॉलर्शिप चलाते थे। एक स्कॉलर्शिप का नाम था चत्रपती सिवाजी स्कॉलर्शिप और दूसरी स्कॉलर्शिप का नाम था महारा प्रताप स्कॉलर्शिप। वी सावर कर के लिए तिलग जी ने शाम जी करोष्ण वर्मा से सिफारिश की थी। इसका लाब लेकर वो लंदन में बैरिष्टर बन सके ऐसे कितने ही वाओं को तिलग जी ने तयार किया पूने में न्यू इंगलिस स्कूल देकन एजुकेशन सुसाइटी और फर्गुसन कॉलेज जैसे संस्थानों उसकी स्थापना उनके इसी विजन का हिस्सा है इन संस्थाओं से ऐसे कितने ही वाओं निकले जिनोंने तिलग जी के मिशन को आगे बढ़ाया राष्ट निर्मान में अपनी भूमी का निभाई व्यवस्ता निर्मान छे संस्था निर्मान विशन राष्ट के भविश के लिए रोड मेप पित्र होता है इसी रोड मेप को आदेश प्रभावी डंग से फॉलो कर रहा है साथियों वैसे तो तिलक जी पूरे भारत के लोकमान्य नेता है लेकिन जैसे पूरे और महरस्ट के लोगों के लिए उनका एक अलग स्थान है वैसा ही रिस्ता गुजरात के लोगों का भी उनके साथ है मैं आज इस विशेश पर अवसर पर मैं उन बातों को भी याद कर रहा हूँ स्वतंत्रता संग्राम के समय वो करीब बेड महिने अमदाबाद साबनवत्ती जेल में रहे थे इसके बाग 1916 में तिलग जी अमदाबाद आए और आपको जानकर के खुशी होगी उस समय जब अंग्रेजों की पूरी तरह जुल्म चलते थे अमदाबाद में तिलग जी के स्वागत में और उनको सुनने के लिए उस जमाने में 40,000 से जानदा लोग उनका स्वागत करने के लिए थे और और खुशी के बात है कि उनको सुनने के लिए उस समय ओडियंस में सरदार वुलब भाई पटेल भी थे उनके भाशन ने सरदार सहाप के मन में एक अलग ही चाप छोड़ी बात में सरदार पटेल अमदाबाद नगर पालिका के प्रेसिडेंट बने और आप देखिये उस समय के व्यक्तित्व की सोच कैसी होती थी उन्होंने अमदाबाद में तिलक जी की मुर्ति लगाने का फैसला किया और सर्म मुर्ती लगाने का फैसला किया नहीं उनके निर्णे में भी सरदार साब की लोह पुरूस की पहचान मिलती है सरदार साहाम ने जो जगह चुनी वो जगह थी विक्टोरिया गार्डन अंग्रेजों ने राणी विक्टोरिया की हिरग्येंती मनाने के लिए अमदाबाद में 1897 में 1897 में विक्टोरिया गार्डन का निर्माण किया था यानि ब्रिटिश महराणी के नाम पर बने पार्क में उनकी छाती पर सरदार पटेल ने इतने बड़े क्रांतिकारी लोकमानिय तिलक की मुर्ति लगाने का फैसला कर लिया और उस समय सरदार साब पर इसके खिलाब कितना ही दबाव पड़ा उन्हें रोकने की कोशिश हुई लेकिन सरदार तो सरदार थे सरदार ने कह दिया वो अपना पद छोड़ देना पसंद करेंगे लेकिन मुर्ति तो वहीं पर लगेगी अब वो गुर्ति बनी और 1929 में उसका लोकारपन मात्मा गांधी ने किया अमदाबाद में रहते हुए मुझे कितनी बार उस पवित्र स्थान पर जाने का मोका मिला है और तिलक जी की प्रतमयार के सामने सर जुकाने का आउसर मिला है वो एक अजबूत मुर्ति है जिसमें तिलक जी विश्राम मुद्रा में बैटे हुए है ऐसा लगता है जैसे वो स्वदंत्र भारत के उजवल भविश्की और देख रहे है अब कल्पना कहिए गुलामी के दौर में भी सरदार साम ने अपने देश के सपूत के सम्मान में पूरी अंग्रेजी हकुमत को चुझोती दे दी थी और आज कि स्थिती देखिए अगर आज हम किसी एक सडक का नाम भी किसी विदेशी आकरंता की जगह कर बदलकल भारतिय विभूति पर रखते हैं उनकी निंद खराब हो जाती है साथियों ऐसा कितना ही कुछ है जो हम लोकमान्य तिलक के जीवन से सिख सकते हैं लोकमान्य तिलक गीता में निष्ठा रखने वाले वेक्ती थे वो गीता के कर्मियोग को जीने वाले वेक्ती थे अंग्रिजों ने उन्हें रोकने के लिए उन्हें भारत के दूर पूरब में माणने की जल में डाल दिया लेकिन वहां भी तिलक जी ने गीता का अपना ध्यन जारी रखा उन्होंने देश को हर चलोती से पार पाने के लिए गीता रहस्य के जरिये कर्म योग की सहज समझ दी कर्म की ताकत से परिचित करवाया साथियों बाल गंगादर तिलक जी के विक्तित्व के एक और पहलू की तरफ मैं आज देश के यूँ आप पीड़ी का ध्यान आकरसित करना चाहता हूँ तिलक जी के एक बड़ी विशेस्ता थी कि वो लोगों को खुद पर विश्वेस विश्वास करना का के बड़े आग रही थे और करना सिखाते थे वो उन्हें आत्मविश्वास से भर देते थे पिछली शताब्दी में जब लोगों के मन में ये बात बैड़ गई थी कि भारत गुलामी की बेडिया नहीं तोड़ सकता तिलक जी ने लोगों को आज़ाजिका विश्वास दिया उन्हें हमारे इत्यास पर विश्वास था उन्हें हमारी संस्कृति पर विश्वास था उन्हें अपने लोगों पर विश्वास था उन्हें हमारे स्रम्य को उद्व्यों पर विश्वास था उन्हें भारत के सामर्थ पर विश्वास था भारत की बात आते ही कहां जाता था यहां के लोग ऐसे ही हैं हमारा कुछ नहीं हो सकता लेकिन तुलक जी ने हीन भावना के इस मिथक को तोड़ दे का प्रयास किया देश को उसके सामर्थ का विश्वास दिलाया साथियो अविश्वास के बातार में देश का विकाँ संभव नहीं होता कल मैं देख रहा था पूने के ही एक सज्जन स्रीमान मनोज पोचाड जी ने मुझे ट्वीट किया है उन्होंने मुझे दस साल पहले की मेरी पूने यात्रा को याद दिलाया है उस सबाएं जिस फर्गूसन कॉलेज की तिलग जी ने स्थापना की थी उसमें मैंने तब के भारत में ट्रस्ट डेफिशिट की बात की थी अब मनोज जी ने मुझे अगर किया है कि मैं ट्रस्ट डेफिशिट से ट्रस्ट सर्पलस तक की देश की यात्रा के बारे में बात करूँ मैं मनोज जी का भायर बेक्त करूँगा कि उन्होंने इस एहम विश्य को उठाया है भाई और भेनों आज भारत में ट्रस्ट सर्प्लस पॉलिसी में भी दिखाई देता है और देश वाज्यों के परिश्रम में भी जलगता है बिते नव वर्षों में भारत के लोगों ने बड़े बड़े बड़लाओं की नीव रखी बड़े बड़े परिवर्तन करके दिखाए आखिर कैसे भारत दुनिया की पाँचवी सबसे बड़ी अर्थिववस्ता बन गया ये भारत के लोगी हैं जिनोंने ये करके दिखाया आदेश हर छेत्र में अपने आप पर भरोसा कर रहा है और अपने नागरिकों पर भी भरोसा कर रहा है कोरोना के संकटकाल में भारत ने अपने वैज्ञानिकों पर विश्वास किया और उन्होंने मेडिन इंडिया वैक्षिन बना कर दिखाई और पूरे ने भी उसमें बड़ी भूमे का निभाई हम आत मंदिर भर की भारत बात आत मंदिर भर भारत की बात कर रहे हैं क्योंकि हमें विश्वास है कि भारत ये कर सकता है हम देश के आम आत में को बिना गारंटी का मुद्रा लोन दे रहे हैं क्योंकि हमें उसकी इमांदारी पर उसकी करतव्य शक्ति पर विश्वास है पहले छोटे छोटे कामों के लिए आम लोगों को परिशान होना पड़ता था आज जादा तर काम मोबाइल पर एक क्लिक पर हो रहे हैं कागजों को एटेस करने के लिए आपके अपने हस्ताक्षर पर भी आज सरकार विश्वास कर रही है इसे देश में एक अलग माहोल बन रहा है एक सकारात्मक मातावन तयार हो रहा है और हम देख रहे हैं कि विश्वास से भरे हुए देश के लोग देश के विकास के लिए कैसे खुद आगे बढ़ कर काम कर रहे है स्वच्च भारत अंदोलन को इस जन विश्वात देही जन अंदोलन बे बदला बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभ्यान को इस जन विश्वात नहीं जन अंदोलन बे बदला लाल किरे से मेरी एक पुकार पर कि जो सक्षव है उन्हें गैप सबसीडी छोड़नी चाहिए लाखों लोगों ने गैप सबसीडी छोड़ दी थी कुछ समय पहले ही कई देशों का एक सर्वे हुआ था इस सर्वे में सामने आया कि जिस देश के नागरिकों को अपनी सरकार में सबसे ज़्यादा विश्वास है उस सर्वे ने बताया उस देश का नाम भारत है यह बदलता हुआ जन मारस यह बढ़ता हुआ जन विश्वास भारत के जन जन की प्रतिकी प्रगिति का माध्यम बन रहा है साथियों आज आज़ादी के 75 वर्ष बात देश अपने अमरितकाल को करतब्यकाल के रुप में देख रहा है हम देश्वासी अपने अपने स्तर से देश के सपनों और संकल्पों को ध्यान में रखकर काम कर रहे हैं इसलिए आज विश्व भी भारत में भविश्य देख रहा है हमारे प्रयास आज पूरी मानवता के लिए एक आश्वासन मन रहे है मैं मानता हूँ कि लोक मान्य आज जहां भी उनकी आत्मा होगी वो हमें देख रहे हैं हम पर अपना आशिरवाद बरसा रहे हैं उनके आशिरवाद से उनके विचारों की ताकत से हम एक ससक्त और सम्रिद्य भारत के अपने सपने को जुरूर साकार करेंगे मुझे भी स्वास है हिंद स्वराज संग तिलक के आदर्शों से जन जन को जोड़ने में इसी प्रकार आगे आकर के एहम भूमिका निभाता रहेगा मैं एक बार फिर इस सम्मान के लिए आप सभी का आभार प्रकड़ करता हूं इस धर्ती को प्रणाम करते हुए इस विचार को आगे बढ़ाने में जुड़े हुए सब को प्रणाम करते हुए मैं मेरी वाणी को विराम देता हूं आप सब का बहुत बहुत धन्वाद जब ऐस सब्सक्राइब करते हुए झाल झाल झाल